Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं स्क्रीन पे लेमन ग्रीन कलर का यह muffler, बड़ा सुंदर, जिसे अब हम ऐसे एक ब्रॉच की से टक करके एक जैकेट की लुक देंगे। muffler भी टिका रहेगा, शोल्डर से गिरेगा नहीं। ऐसे आप बेटी को muffler पहना सकते हैं। और जैकेट कैसे बनाएंगे? ऐसे एक बेल्ट से। बेल्ट आप उसको पीछे भी ऐसे बांध सकते हैं, कोई डिज़ाइनर डिज़ाइनर बेल्ट हो, आप इसको आगे भी पेट पर भी बांध सकते हैं। सिंपल से ऐसे बेल्ट पहनने के तरीके से उसको बेल्ट पहनाइए और फ्रंट में देखिएगा अभी कितनी प्यारी जैकेट बनकर तैयार हो जाएगी। और जब आपका मन चाहे आप इन चीज़ों को उतार कर सीधे muffler की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। आइए वीडियो में अब इसको बनाना सीखेंगे। शोल्डर बिल्कुल जैकेट, यह हमारे पास डिज़ाइनर वूल है, लेमन और ग्रीन कलर में यह हमने वर्धमान की ऊन को यूज़ किया है। आप कोई और मोटी ऊन हो वो भी कर सकते हैं और पतली से भी कर सकते हैं, जिसे हमने अब ये मोटी दो नंबर की सिलाई पर बनाया है। बस फंदे आपने उस हिसाब से डालने होंगे। आइए पहले इसे समझ लेते हैं। यह जो ऊन है इसके हमने यहाँ पर तीस फंदे डालने हैं। लगभग तीस फंदे से हमारा ये muffler की चौड़ाई हो जाएगी। यह सात से आठ इंच तक चौड़ा होना चाहिए। यह ध्यान रहे, आप जब फंदे कास्ट करेंगे डालने कैसे हैं, ऐसे सिंगल वूल से ही जो भी आप तरीके से फंदे डालते हो आपने ऐसे, अगर आपकी यह मोटी ऊन है तो तीस फंदे तक ही आपने इनको बुनना है, डालना है, सॉरी, है ना। तीस फंदे तक आपने मोटी ऊन से बनाना है और इसकी चौड़ाई लगभग सात से आठ इंच होनी चाहिए एक पंद्रह साल तक के बच्चे के लिए, ठीक है। अगर आपके पास मोटी ऊन हो तो आप लगभग साठ फंदे, सॉरी पतली ऊन हो तो साठ फंदे डालेंगे और मोटी ऊन हो तो आप तीस फंदे डालेंगे, तीस पैंतीस भी कर सकते हैं। ये थोड़ा सा आप खुद आइडिया लगाइएगा। आइए अब हमने फंदे डाल लिए हैं और हमने पहली सिलाई अब उल्टी बुननी स्टार्ट कर दी है। ऐसे ही जैसे आप नॉर्मल बुनाई करते हैं। बिगिनर्स के लिए बहुत सुंदर इजी मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है। उम्मीद है आपको ये पसंद आ रहा होगा, इसे आप बनाएंगे। पूरी सिलाई को आपने ऐसे उल्टा ही बुन लेना है, बहुत इजी है। रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा ही बुनेंगे। ये तो आपकी चलिए पहली सिलाई है, इसे आप उल्टा बुन रहे हैं। Multipurpose muffler scarf cum jacket.
और एक आपकी बेटी के लिए सुंदर सी स्टाइलिश लुक। यह लीजिए, एक सिलाई हमारी बुनी गई। पहला फंदा उतारिए, धागा अपनी ओर कीजिए। अब पांच फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। टोटल ये छः फंदे हो गए हमारे। इनमें से हमने पांच को उल्टा बुना है, एक उतारा है, बाकी अब बीच के फंदों को हम सीधा ही बुनेंगे। फंदे आप थोड़ा अपने हिसाब से ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपकी ऊन जैसी हो, मोटी ऊन हो, पतली ऊन हो, लेकिन ये सभी, ये स्टाइल जो है हर तरह की ऊन पर चलेगा। आप उम्मीद है इसको बनाना शुरू कर रहे होंगे और अच्छे से बनाएंगे। बेनिफिट बहुत है। एक सीधा सा आप बनाएंगे, लेकिन आप इसको कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपका आपका उस समय टाइम हो, वियरिंग स्टाइल हो, आप उसको कैरी कर सकते हैं। जब आप ये पूरे सीधे फंदे, बीच के जितने फंदे हैं उन्हें सीधा ही बनाएंगे। यह आपकी सीधी साइड है जिधर से आप अब ये बुनाई कर रहे हैं। यह इधर के अब छः फंदे, ठीक है, इनमें से पांच अब आप इनको उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच उल्टे बुन लिए, धागा पीछे कर दीजिएगा। तो इधर से सीधा भी बुन सकते हैं, और अगर छः के छः उल्टे बुन देंगे तो उतार के सीधा हो जाएगा, वो सिंपल है। आइए अब जैसे अब हम इधर से ऐसे ही उतार लेंगे। पहला फंदा उतारिए, धागा अपनी ओर कीजिए, दोनों तरफ से पहला फंदा हम उतारते ही हैं, और रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई को आपने अब उल्टा ही बुनना है, यानी कि पर्ल वाली सिलाई आपने बुननी है। राइट साइड से आपने ध्यान रखना है कि दोनों साइडों के पांच पांच फंदे आप उल्टे बुनेंगे और सीधी सिलाई बुनेंगे, और रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई को उल्टा ही बुनेंगे। आपकी सिलाई बुनी गई, आ गए आप राइट साइड। आइए देखिए आपकी बुनाई इस तरीके से दिखाई देगी। चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी ओर करके पांच फंदे उल्टे बुनेंगे।
और ऐसे आपने इसको डेढ़ मीटर तक बुनना है, यानी कि साठ इंच तक आपने इसकी लंबाई को बुनना है। लेकिन फिर भी आप अपने बच्चे की हाइट के हिसाब से जब थोड़ा बुन लेंगे तो उसके शोल्डर पर रख कर देख लीजिएगा। मैंने यहाँ पर इसको डेढ़ मीटर तक बुना है, यानी कि साठ इंच तक इसकी बुनाई की है। और थोड़ा आप अपने हिसाब से आइडिया लगा लीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी क्वेरीज को क्लियर भी कर सकते हैं। लेकिन वैसे सिंपल सीधा समझने वाला प्रोजेक्ट है, सीधा muffler बनेगा, लेकिन आप इसको पहनेंगे अलग-अलग स्टाइल से। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। बीच के फंदे जो कि हम सीधे बुन रहे थे, इन्हें सीधा ही बुनेंगे, बुनते जाएंगे सीधी साइड से सीधे फंदे, साइडों के पांच-पांच फंदे उल्टे और रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई को उल्टा बुनेंगे। बस ऐसे करते हुए आप अपने muffler की लंबाई को पूरा करेंगे। ऊन आपके पसंद की कैसी भी आप कर सकते हैं, फंदों का सिर्फ आप ध्यान रखेंगे, वैसे ही फंदे कास्ट करेंगे जैसे आपकी ऊन होगी। मोटी पे कम और पतली ऊन पे ज़्यादा। इस तरीके से आपका muffler बुनाई तक बनेगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आया हो। लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। Thank you.